अगर अभी तक आपने the voice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज। हेलो फ्रेंड्स, मैं firoz memon, the voice में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की top 10 न्यूज। अगर न्यूज आपको पसंद आती है तो आप इसे लाइक जरूर करना ताकि यूट्यूब और लोगों को ये आगे वीडियो रिकमेंड करे। जमजम मोटर्स अपने कस्टमर्स के लिए लाए हैं दिवाली बम्पर ऑफर। अब केवल 5,000 रुपए के डाउन पेमेंट में पाइए Suzuki Avenis, TVS Jupiter, Hero Xoom, Bajaj City 100, Hero HF Deluxe. साथ ही आपको मिलेगा low rate of interest, easy finance, spot approval और स्पॉट डिलीवरी। अधिक जानकारी के लिए आज ही विजिट कीजिए at shop number 1, Giriraj complex, Jain colony, opposite SC stand, Bhiwandi. दूसरी branch bikers point, near Axis bank ATM, Dargah road, Bhiwandi. Zamzam Motors अपने कस्टमर्स के लिए लाए हैं बम्पर फेस्टिवल ऑफर। आज भिवंडी के challenge ground में डिविजनल स्पोर्ट्स ऑफिस द्वारा khokho competition का ऑर्गेनाइज किया गया था। इस कार्यक्रम का उद्घाटन भिवंडी महापालिका के आयुक्त श्री अजय वैद्य के हाथों किया गया। इस कंपटीशन में भिवंडी के 27 स्कूलों ने participate किया। आपको बता दें, डिवीजन स्पोर्ट्स से जीतकर ही स्टूडेंट्स आगे स्टेट और नेशनल लेवल के टूर्नामेंट खेलते हैं, जिन्हें जीतने के बाद स्टूडेंट्स को बोर्ड एग्जाम में एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं। भिवंडी के आसबीबी पर स्थित म्यूनिसिपल स्कूल नंबर 65 पिछले 23 दिनों से बंद है, जिस पर आज भिवंडी ईस्ट के mla rais shaikh ने मनपा आयुक्त के साथ एक खास मुलाकात की और स्कूल को दोबारा रीओपन करने पर चर्चा की। आयुक्त ने बताया कि स्कूल को कोर्ट के ऑर्डर के चलते बंद किया गया है। साथ ही कहा कि महापालिका द्वारा स्कूल को दोबारा शुरू करने के लिए एफिडेविट भी दिया गया है। वहीं mla rais shaikh ने इस मामले में पेरेंट्स को पार्टी बनाकर कोर्ट में ऑब्जेक्शन फाइल करने को कहा है। इस मामले की अगली सुनवाई 1 नवंबर को होगी। भिवंडी शहर के लिए आज है बड़े गौरव का दिन। चाइना में चल रहे para asian games में भिवंडी के निवासी adil ansari ने जीता bronze medal. adil ansari ने अपने सहयोगी नवीन दलाल के साथ आर्चरी डबल्स में bronze medal जीतकर अपने शहर और देश का नाम रोशन किया है। आपको बता दें कि कुछ सालों पहले एक एक्सीडेंट के चलते adil ansari की 90% बॉडी पैरालाइज्ड हो गई है। ग्राम पंचायत कार्यालय में हुई चोरी। भिवंडी के गुंदवली ग्राम पंचायत कार्यालय को निशाना बनाते हुए कार्यालय के मुख्य दरवाजे पर लगे ग्रिल को तोड़कर चोरी करने की घटना को अंजाम दिया गया है। वहीं चोरों ने अलमारी में रखे 1,20,000 रुपये चोरी कर लिए। इसी तरह 23 से 25 अक्टूबर के दरमियान दापोड़ा के हरिहर कंपाउंड में स्थित पुंडलिक आहिरे के गाला नंबर 108 और 109 के पीछे की दीवार को तोड़कर प्रवेश किए और मोबाइल चोरी कर लिए, जिसकी शिकायत कैलाश लहू पाटिल ने नारपोली पुलिस थाने में कराई दर्ज। पुलिस ने अज्ञात चोरों के खिलाफ किया मामला दर्ज। ऑनलाइन फ्रॉड करने वाले दो आरोपी हुए गिरफ्तार। मुंबई के विले पार्ले में रहने वाली फैशन डिजाइनर को अप्रैल के महीने में दिव्या नाम से एक मैसेज आया था, जिसमें महिला को यूट्यूब चैनल्स में लाइक करके पैसे कमाने का लालच देकर महिला से 10,67,000 रुपये लूट लिए गए। इसकी शिकायत महिला ने साइबर क्राइम में दर्ज कराई थी। पुलिस ने आईपी एड्रेस और टेक्निकल मदद से दोनों आरोपी को किया गिरफ्तार।
qatar में indian navy के 8 पूर्व अधिकारियों को मौत की सज़ा। 8 महीने पहले indian navy के 8 पूर्व अधिकारियों को जासूसी करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। ये सभी ऑफिसर भारतीय नौसेना में अलग अलग पोस्ट पर काम कर चुके हैं। उनके ऊपर इसराइल के लिए जासूसी करने का आरोप है। फिलहाल Dahar global technology and consultancy service के लिए काम कर रहे थे। ये गिरफ्तारी पिछले साल सितंबर में हुई थी। वहीं भारत के विदेश मंत्रालय ने कहा कि हम परिवार के सदस्य और कानूनी टीम से संपर्क में हैं। मंत्रालय ने कहा कि इस मामले में कार्रवाई की गोपनीय प्रकृति के कारण इस समय और कोई टिप्पणी करना उचित नहीं है। मुंबई से बीड़ गई बस का एक्सीडेंट और एक एम्बुलेंस की टक्कर, दो हादसे में 10 लोगों की हुई मौत, 25 लोग घायल। बीती रात बीड़ में दो अलग अलग हादसे हुए। पहले हादसे में मुंबई से बीड़ गई ट्रैवल एजेंसी की बस का एक्सीडेंट होने से बस 150 फीट रोड से नीचे गिर गई, जिसमें 6 यात्रियों की मौत हो गई, 25 बुरी तरह घायल हो गए। वहीं दूसरे हादसे में एक एम्बुलेंस की टक्कर ट्रक से होने के बाद ड्राइवर सहित 4 लोगों की मौत हो गई और एक शख्स घायल है। आगरा में ट्रेन में आग लगने से झुलसे 11 लोग। आगरा के भंडई रेलवे स्टेशन पर पठानकोट एक्सप्रेस की 150 से ज़्यादा यात्रियों से भरी दो बोगियों में आग लग गई। ये आग आगे भी फैल सकती थी, लेकिन गेटमैन की समझदारी की वजह से एक बड़ा हादसा होने से टल गया। गेटमैन यशपाल सिंह ने ट्रेन से उठते धुएं को देख लिया था और स्टेशन मास्टर को इसकी जानकारी दी, जिसके बाद ट्रेन के दोनों डिब्बों की इलेक्ट्रिक सप्लाई काट दी गई और एक बड़ा हादसा होने से टल गया। मध्य प्रदेश में पुलिस वाले ने सांप को दिया CPR, social media पर वीडियो हुआ वायरल। जानकारी के अनुसार सांप कीटनाशक के पानी में गिर गया था, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गया। पेस्टिसाइड पीने से उसकी जान भी जा सकती थी। तब वीडियो में दिख रहे पुलिसकर्मी अतुल शर्मा ने उसके मुंह में हवा भरी और सांप की जान बचाई। आपको बता दें कि ये सांप जहरीला नहीं है, ये एक रेड स्नेक का धमन सांप है। कुछ देर बाद सांप को होश आ जाता है और वो वहां से रेंगता हुआ चला गया। सांप को पूरी तरह से होश आने में करीब 1 घंटे का वक्त लग गया। आज स्टॉक मार्केट में नजर है भारी गिरावट। सेंसेक्स 900 अंकों की गिरावट के साथ 63,148 पर हुआ बंद। वहीं निफ्टी 264 अंकों की गिरावट के साथ 18,857 पर हुआ बंद। गोल्ड 60,968 पर ट्रेड करते हुए, सिल्वर 71,600 और क्रूड ऑयल 6,954 पर ट्रेड करते हुए। लोगों की भारी डिमांड और बेहतरीन रिस्पांस को देखते हुए हैप्पी शॉप ने एक बार फिर लॉन्च किया है फ्री पेट्रोल ऑफर, जहां आपको 500 रुपये से ज़्यादा की हर शॉपिंग पर मिलेगा फ्री पेट्रोल। ये ऑफर 1 अक्टूबर से शुरू होगा। वहीं happy shops imported chocolates, imported drinks और प्रीमियम ड्राई फ्रूट्स के लिए काफ़ी फेमस है। एक बार ज़रूर विजिट कीजिए happy shop at Supreme petrol pump, Chavindra, Bhiwandi.